मैंने सुनाएं कि आपने लता जी का कारिक्रम भी एक बार ऐसी बीच में छोड़ा, आप अनूप जिलोटा साब का कारिक्रम छोड़ा, मेधी एसन साब का छोड़ा तो और चुकि आप इतनी मांदारी से अपनी गलतियों पर भी बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हाँ ये मेरी गलती थी और ये मेरी अखर्द वो था या या ये मेरी आउकात नहीं थी आप इस तरह कि शब्द इस्तेमाल कर रहें तो ये मेरी हिम्मत हो रही ये पूछने के वरना शायद मैं ये सवाल नहीं पूछता, लेकिन मेरी हिम्मत हो रही कि कि क्या वज़य थी कि लता जी का, मे का जी जी अभी I was kid at that time तो जग जीत अंकल के पास Sanjee Pohli जी का फोन आए था मदन मोहन जी के साफ़जादे बुले की लता जी जी का concert है देली में मैं उस समय मिर्थाल से कुछ 21 साल का हूंगा तो बुले लता जी का concert है देली में तालकटोरा स्टीडियम में और वो मेरे लिए इचाहते हैं कि मैं वाइलिन में बजा हूंगा और उस concert में सिर्फ तीनी लोग थे तीनी लोग मतलब मुजिशन तीनी थे मैं था वाइलिन पे सोलो वाइलिन पे सुराज साथ है अकॉडियन बजा दे वो थे और अनिल मोहिले जी उनका सब अरेंज बोली करते थे अचा जी और उस समय अफ इम नार्व रॉंग याम श्योड उस समय लदा जी को हैंडिल करते थे पुर्टी साब जो बाद में गुल्दा अंकल बुल्दा साब को मैंच करते थे तो मैंने जग जीत अंकल को मोले ठीक है मैं जला तरह नेली में था तो भूले तू चला जा ठीक है और योगे बात हो गई रिसल भी गई अ लता जी तो नहीं थी रिसल में अनियल मोहली जी अब तो उस दुनिया में वह भी ने रहे इश्वर उनकी आतमा को शान्ति दे बहु बस वाइलिन था एकॉडियन और वाइब्रोफोन तो हम पहुंचे डेली पहुंचे तो डेली पहुंचने के बाद अब मेरा क्या था कि जग जी तंके के साथ ट्रावल इतना किया ना तो वो सारी चीजें जो थी ना उस मुताबिक नहीं होती तो बड़ा अजीब लगता था समझा तो चलो वो मैनेज करने माने ठीके इस मैटर अफ वन डे क्या फर्पड़ता है और इतनी हम्मारी सरसुपी माय तो इनके साथ बजाने का अफसर मिला है कि यह माइंड मेकप करके मैं गया तिर जब हम स्टेडियम पहुंच रहे थे तो उससे पहले शो के कॉंसर्ट से पहले तो चालीस हजार लोग थे करीबन कुछ मुझे अनिल मोहिली जी ने मैं उनके साथ रूम शेयर कर रहा था मुझे उन्होंने कपड़े दिये कपड़े बोले यह यूनिफार्म है यह आपको पहनना पड़ेगा वाइट कुड़ता पड़ेगा तो आप मेर से ना मतलब प्यार से कुछ भी करा लो मैं जान दे दूंगा लेकिन नहीं कोता है कि यह कंपल सरी है यह करना पड़ेगा तो उसके अगेंस जाता हूं मैं फिर यह मेरा नेचर है यह बत्तमीजी भी कह सकते इसको और जो भी समझें लेकिन यह मेरा नेचर है तो अब यह तो पहनना पड़ेगा तो मैंने हम नहीं मैं इण discut Delicious फ्लाइट होती थी फटी थी बवमभे दैली की शुब अ कि वह आती थी वह फसकित तो मैं शामकी ख्लाइट से वा पस इबाप ने नहीं किया कोंसम निस doctor कि यह मेरी लाइफ की सबसे बड़ी भूलती है कि मैंने ठीक है जो भी मेरे प्रिंसिपल्स है या मेरे उसूल है लेकिन आप एक सटन एज की बाद आपको पता चलता है कि आपने लाइफ में क्या लटा जी का कोई रिप्लेश्मेंट नहीं मां सरस्वति हैं और उन्होंने तो मेरा अल्बम लॉंच किया कुछ चार-आठ साल पहले वो मेरे भाई हैं मयूरिश भाई बड़े ही बुणी इंसान है तो उनके जरीए से वो चीज हुई और एक बार जब मैंने सोनु निगम जी क क्लासिकली माई तो उनका खुद का फोन आये मुझे कि तुमको गाना ची तुम गाते बहुत अच्छा हो मैं तुम्हारे एंडी टीवी पर देख रही हूं और बहुत अच्छा गा रहे हो तुम उन्हेंने महिरुश को भी फोन किया था महिरुश जी को भी मुझे भी खेर सब्सक्राइब तो मैं आ गया सर बंबे फिर मैंने जग जीत अंकल को गोला अंकल ऐसा था इसलिए आ गया तो वो हसते थे मेरी बात वो कुछ बोलते रेक्ट नहीं करते थे रखी के चला हो गया जो हो गया आगे का सोचो चलो ठीक में ठीक है तो यह चीज़ हुई थी